आपको पता है कि अभी लॉकड़ॉन चल रहा है तो हम सभी लोग कुछ ट्रैवलर्स कुछ नॉन ट्रैवलर्स और कुछ नॉन्मल लोग अपने घरों में बंद हैं कहद हैं और रह रहे हैं सबके सब सोच रहे होंगे अपने पुराने ट्रैवल के किस्ते वो कहां कहां घूमने के और उने क्या क्या किया तो हमने सोचा क्यों ना हम भी कुछ ऐसी कहाणियों के किस्ते आप तक लेकर आएं इस पॉड़कास के थूप आज इस पहले एपिसोड में हमारे साथ हैं बहुत एक कॉमन नाम वाले गौरव शर्मा जिनने लोग इंस्टाग्राम पर वांडर दा के नाम से भी जानते हैं आपने देखा होगा अगर वांडर दा कि कभी आप अकाउंट फॉलोग करें तो वहां बहुत सी खुबसूरत तस्वीरे होती हैं और उनकी ट्रिप्स के बारे में भी पता चलता है कि उन्होंने कहां का गूमा और क्या क्या है यह हैं उनसे आज जानेंगे अभी गौरव ज चेतन तो सबसे पहले हम शुर्ताओं को इंट्रीउस कर देते हैं इस पॉड्कास्ट के बारे में जिसका नाम हमने रखा है लाइफ इस इंजॉई काफी समय से मैं और चेतन प्लान कर रहे हैं कि हम किसी पॉड्कास्ट की शुरुवात करें तो हमने सोचा क्यों ना ट्राव एक शुर्ण बायो में शब्रिफ़ होता है वांडर लग लियुक्त ने रहे हों और हम लोग इसोचे रहे हैं कि क्या उनको पुछ वो शुद्र अपना चाहिए जिस तरह दुनिया में हालात हो रहे हैं क्या वो शुद्ध के अब कुछ माईने भी रहें तो पता नहीं यह मैं प्रजमेंगे वीदेश मे कहां खां गया विंगो सब सब्सक्राइब चक्रों साथ अच्छान सर्माइब करें आइसलेज्ड ख्रभी करें वह साल फ़्ली है गए गएsels शे महीने के लिए मोटरसेकल ट्रिप पर जाब उनने क्रॉस कॉंटिनेंट ट्रावल किया तो हम उनसे फैला प्रशन यही करेंगे कि गौरो जी आप साउथ अमेरिका में कहा कहा गए थे तो मैं पिछले साल जानवरी में संट्यागो पहुचा और वहां पर मैंने मोटरसेकल खरीदी और कुछ पच्छे सा किलोमेटर मोटरसेकल पर ट्रिप किया टोटल शे कंट्रीज कवर की मैंने शुरुवात मैंने चिली से की फिर वहां से अर्जेंटीना फिर बोलिविया पेरू इकवडर और एंड मैंने कोलंबिया में किया तो हाँ दिस वस सम्टिंग मैं ऐसा तीस साल की उमर से पहले करना चाहता था और कह सकते हैं चाइल्धूट ड्रीम भी कह सकते हैं जी है चाइल्धूट ड्रीम यह आपने काफी इंट सब्सक्राइब करना इस पर थोड़ा अब रॉष्णी डालें मगर कह सकते कि इसा मोटर साइकल पर दुनिया देखना टाइप्स वैसे इसके पीछे बहुती इंट्रेस्टिंग कहानी है एक तो हमाय बिता जी काफी शॉकीन है ट्रेवल के इस चकर में ऐसा बच्वन में जाना होता था जैसे मेरे तो चारो धाम टीनेज में हो गए इसा पाप करने की उमर आने से पहले ही सारे पाप दुल गए तो हमें लगा कि मोटर साइकल मिलेगी तो पूरी दुनिया मोटर साइकल पर गूमेंगे मैंने वोला फिर फिर गूमें क्यों नहीं तो कैसे गूमते हैं तुम्हारी जैसी वालादे हो गई तो मैं पढ़ाये लिगा हैं कि गूमने चले आए तो पॉइंट बिंग वो जो थ्रेड अफ थॉट टार की मोटर साइकल पर दुनिया गूमना वो दिवांगों नहीं गया इसा मोटर साइकल पर स्कूल जाते थे कोचिंग जाते थे बट इसा आप भूम रहे हो जा रहे हो एक फ्रीडम इस दे तो आपने अपना ही नहीं अपने पिता जी का सथना भी बूरा गिया नहीं नहीं इन फैक्ट उनको तो बताया भी नहीं था पहले बोला थे कि ऐसा एक महीने के लिए यूएस से जा रहे हैं आफिस के काम से फिछे साथ महीने हो गया बाकी पीछे से मम्मी ने समाल लिया कुछ-कुछ तो घर से परमिशे नहीं मिली थी आपको नहीं मतलब मोटरसाइकल का तो नहीं बताया था घर पे नहीं तो काफी परिशान हो जाते हो ऐसा मम्मी के दो रद बढ़ जाते मगर मुझे आते हैं मम्मी का एक वाए फोन है था मैं बोलीविया में था तो फोन करके वो डाटने लगी कहती शरम नहीं आती इती तेज मोट मोटरसाइकल थोड़ी चला रहा हूं मैं तो बोली जूट मत बोलो हमने देखा तुम्हें डेथ रोट पैसे खड़े होके मोटरसाइकल चला रहे थे मैंने बूझ रहे आपको कैसे बता तो बोली हमें सब पता है फिर मुझे बता चला कि मम्मी मेरा Facebook पर लाइक करती है तो स्टोरी जोगरा शेयर करने लगा तो शुरुवात ही आपकी ट्रिप की इतनी इंटरस्टिंग आनी से हुई है कि आपको पर्मिशन भी नहीं मिली थी और आपने घर पर बताया भी नहीं अब फिर भी आप छे महिने की ट्रिप पर चले गए तो हम आते हैं कि आपने उस ट् क्लास के लिए एक प्रोफेशनल इंडियन वोकिंग प्रोफेशनल के लिए सोड़ा डिफिकल्ट है तो आपने कैसे शुरू किया मुझे याद है वो कित्ते दिन भी कहीं भी रुख रहे थे तो मुझे लगा कि यार यह करना है ऐसे एक ही कंट्री नहीं मुल्टिपल कंट्री और थोड़ा लंबे डिवरेशन के लिए बाइक ट्रावल करना है फिर वापसा करने डिसाइड गया कि अधा छे-सात महिने के लिए निकलेंग बट इन सब में जो सबसे बड़ा चैलेंज मुझे लगा वो तो था लाइसेंस बनवाना तो इसे बाइक और गाड़ी तो चला रहे हैं कुछ स्कूल से चला रहे हैं 15-16 साल हो गए इंफर उस समय तक तो 10-11 गंट्री जो मैंने ड्राइब किया हुआ था बट कभी लाइसें लिए उसका नंबर नहीं कोई कॉपी नहीं कभी पता ही नहीं था तो मैंने छोड़ो कौन इंट्टा लोड ले तो कभी लाइसेंसी नहीं था पिर काफी सरकारी मशक्कतों के बाद एक दो महीं ने चकर गाटे आटियों के लाइन में लगे फिर फिर उनाने फाइनली जब सब्सक्राइब कर दिया वह मुझे बता है कि लोग सब को फेल कर दें आजकल क्योंकि ऑनलाइन हो गया सब कुछ तो इसा ब्राइब लेना मुश्किल है तो टेस्ट में फेल कर दो टेस्ट के लिए जोगार्ट से पास होगा और समय शायद मेरा लास्ट वीक तर ट्रिप से इस बार आपका टेस्ट क्लियर हो जाए उसके बाद 2-3 हफते का प्रोसेस है जब तो आपको लाइसेस नी बनेगा और एक बार लाइसेस बन गया उसके इंटरनाशनल वाला प्रोसेस भी है मगर फिर भी मैंने सोचा कि ऐसा ब्राइब तो नहीं दूंगा तो फिर दूसरी बार गया टेस्टेन है तो बाहर मुझे एक लॉड़ा मिला ऐसा बबलू नाम का एजेंट हो तो उसने देखके बूचा दूसरी बार आ रहे हो मैंने वहाँ भाई के तो क्यों फेल हो गए दे मुझे आकमत करो के ता पैसे दे तो अभी दो गंटे में लाइसेंस दे आपके वीजा ओ गया आपने मौटर साइकल ले ली आपके पास पैसे भी है सब कुछ सॉट हो गया आपक लाइसेंस नहीं है इसलिए आप मोटर साइकल टरपनी कर पा रहे हो बेट रहे हैं थांक्स टू बबलु भाई लाइसेंस तो आगया तो आपकर इस पूरे वाक्रिय पूरे इंसिटेंट में पूरे एक्सपीरियंस में आपने शेयर किया एक जो चीज जो सार निकल के आता है वह यह कि अगर इस देश में आपके वास जुगाड है तो आप काफी कुछ कर सकते हैं और काफी डेवल टाइब है अब ही कि अपने बिना लैसेंश की सोच भी लिया कि मोटर सेर्गल ट्रिप करते हैं साउथ अमेरी का जाएं तो अगर कुछ हम इंफ्रमेशन दिन चाहिए प्मयाशन और शुरू होताओ को कि बहुत मुद्ध लोग सोचते भी होंगे कि हाम भी ब तो सबसे पहले मैंने क्या किया यूएस का वीजा लगवा लिया मैं ट्रावल हिस्टी थोड़ा सही है वाईसा मैं कुझ्जू भी नहीं हूँ तो यूएस का वीजा आराम से मिल गया और एक बार आपका यूएस वीजा हो जाए भी अगर भी होता है एक डिड़ महीने लग गए बट इट वस्टिल एजियर देन प्रबबली उरोपीन वीजा जिसमें मुझे काफी टाइम लग गया था फिर इसके जो में चीज बचती थी वह थी कैसे मोटरसाइकल खरीदनी है तो काफी रिसर्च किया मैंने ऐसे फेस्बुक रोज मोटरसाइकल कोरम्स में काफी पूछा मैंने बट कुछ सॉलिड इंफॉर्मेशन नहीं मिल पारी थी कि अगर आप फॉर्णर और चीली की नंबर प्लेट वाली बाइक आप बाहर ले जाओगे तो वह एलाउड नी है तो मुझे बेसिकली चीली में किसी और कंट्री की भाइक खरीद नी थी और मैं भी फॉर्णर था तो यह फिगर आउट नहीं हो पार था कैसे करना है बट समा मैं काफी लखी था कि मुझे बाइक मिल गई तो इंस्टाग्राम पर मैंने एक अमेरिकन लॉंडे से करनेट किया जो कोलंबिया से चीली आ रहा था और एक्जाक्ली मेरी डेट्स पर और वो भी रॉयल इंफिल हिमालेन पर है मैं सुचा वा यह तो सही है ऐसा सब्सक्राइब किया और बाइक मिल गई तो आम प्रॉबली दा फर्स परसें टू ओना मोटरसाइकल विदिन 24 आर्स ऑफ लैंडिंग ऑना कॉंटिनेंट और वहां मुझे पहुंचके समझ में आया है कि यार अकेले तो मैं नहीं कर पता क्योंकि वहां पे एक वर्ड नहीं किसी को इंग्लिश का और वो भाई सब पूरा स्पैनिश बोल लेता था इंफाइट वो शायद निकारगवा में इंग्लिश पढ़ाता था स्पैनिश बच्चों को तो ही वस्वेरी फ्लुएंट विद स्पैनिश तो समहों यह वाला जो पार्ट लोगों के लिए मुश्कि आपका रहा लेकिन आपने अंत में बात बोली कि वहां पर किसी को इंग्लिश का एक वर्ड भी नहीं आता था तो जब हम एज़ाइबर सोच्टे हैं कि आज अन इंडियान जो पर लेते हैं कि भार इक लोगों को भी इंग्लिश तो आती हो तो यह काफी सब्राइजिंग है सुनना कि साउथ अमेरिका में आपने आप गए तो बहुत बड़ा प्राब्लम था ऐसा साउथ इस्ट एश्या में सेंट्रल एश्या में ट्राविल किया है जहां लैंग्विज काफी बैरियर है और एसा नहीं कि पता नहीं था कि मगर इतना प्रोब्लम आएगा यह तो नह में मैंने लैंड किया और वहाँ पे ऐसा एयरपोर्ट पे जो इम्मिग्रेशन ऑफिसर था उसे एक वर्ड नहीं आता था इंग्लिश का मतलब भाई तुम्हारे जेडी है यह कि बाहर से लोग आएंगे उनको तुम्हें अंदर लाना है और भाई को एक वर्ड नहीं आता हमें और स्टार्टिंग के कुछ दिन तो काफी फाइट आया ऐसे रेस्टोरेंट में जाओ तो मैं नियू में कुछ समझी नहीं आए ऐसे अकड़ वकड़ बंबे बोगर के और करना पड़ता था और फिर वेट करो कि भाई पता नहीं क्या आ जाए ऐसे एक जगा तो गया म पीरा बियर मगर स्पैनिश में करते ही रैंडम होता है सर्वेसा तो भाई जमने मोला कि भाई लेया ओ तो पता नहीं किसमझा वो ब्रेड मक्खल लेया या पर कौन माता पच्ची करता जो भी लाता था मैं तो खालेता था और पहले तीन-चार दिन तो पानी भी निकरीद पर अधम है तो वहां पर नॉर्मल ऐसे तुम जाके पानी मांगोगे तो वह कुछ सोडे वाला पानी देते थे अग्वा कॉन गासी फिकाड़ा इसा कानियों है गैस होती थी तो वह भाई वह पिया ही ना जाए उससे प्यास ना मुझे और बोटल पर भी ना पाओ क्योंकि स्पैनिश में लिखा होता था और यह सब सेंटियागों की बात है जो साथ अमेरिका की सबसे डेवलप्ट कंट्री की कैपिटल है तो आप इमेजिन कर सकते हो कि इसा रूडल एरियाज में क्या सीन होगा फिर चार-पास महीने में तो बेसिक स्पैनिश आप बोलने लगते ह सब्सक्राइब काफी इंफॉर्मेशन आपने यहां पर दी है कि अगर साथ अमेरिका जाने का ट्रिप लोग प्लान कर रहे हैं या गूमने का तो स्पैनिश कुछ उनको सीख के जाना चाहिए आई तिंग काफी सारे लोग इस पॉइंट पर ध्यान नहीं देते प्लानिंग आपने इसलिए बता है विकॉज जैसे कि हम फोटो देखते हैं इस्टाग्राम पर फोटो अन्वीशी अलिपल बिट ऑफ काप्शिट तो उसके पीछे कि जो बाहर दूसरी कंट्री बचाकर जो ट्रैवल करना उसको बिच्छी को स्ट्रागल वह हमें काफी कम लोग बदात तो यह आपने काफी अच्छा अपने एक्स फिने शेयर किया एक और चीज़ मैं आप जाना चाहता हूं कि साउथ अमेरिका जब भी आप सुनते हैं ऐसा तो आपके दिमाग में ब्राजील, वेरेंजुएला, अर्जेंटीना ये कंटिज आती हैं और यहाँ पर माफिया और आप किसी से भी बात करोगे जो वहाँ पर गया हो या वहाँ पर रहता हो सब आपको वां करेंगे कि साउथ अमेरिका में थोड़ा सेफ्टी इशूज हैं मगर अगर मैं वापस आके सिर्फ अपने एक्स्पिरेंस की बात करूं तो प्लेस लाइक बार्सलोना, पैरिस यह कुछ नहीं देखा, जो प्रॉबर्ली मैंने उरोप में सिर्फ कुछ दिनों में देख लिया था, मगर अगर मैं बात करूं लोगों के एक्स्पिरेंस की, जिन से मैं मिला, जिनकी कहानिया मैंने सुनी, तो हाँ इसा इन पार्ट साउथ अमेरिका थोड़ा अनसेफ है, और आपर नॉर्मल से आपको थोड़ा ज्यादा केरफुल रहना पड़ता है, जैसे मैं बाइक पे था, तो बाइक आप आप नॉर्मल ही भाहर नी खड़ी कर सकते हैं, आप घर पे हो या होटल में हो तो इसे दरवाजी के अंदर लॉबी में रखोगे, या कमरे में रखोगे, इसा बाहर आउटसाइड नहीं खड़ी कर सकते हैं, क्योंकि जैसे मेरेट में नहीं होता है, आप ने गाड़ी पार्क की आदे गंटे में कोई टायर ले गया, कोई स्टेरिंग ले गया, तो कुछ भी हो सकता है, तो वैसे ही थोड़ा इसाब है हो आप अबी भी, पट मैं तो थोड़ा लेजी था, मैं तो कहीं भी छोड़ देता था, तो एक बर कोई टैंक बैग ले गया, एक बर कोई हलमेट ले गया, एक बार भाई को कुछ नहीं मिला, तो पंचर कीट रखी थी पीछे, तो वही ले गया, पट सब माइन इंसीडेंट्सी थे, बट हां में सिट अचानक से उटे, उन्होंने बंदू दिखाई और पूरी बस के फोन और वालेट चुरा के ले गए, तो इसा नौथ पेरू, पार्ट्स ओफ एकवर्डोर, कोलंबिया में, आर्म ट्रॉपरी का भी भी सीन है, और पब्लिक प्लेस में फोन पर बात करना या कुछ ऐसा यू आपका टायर पंचर हो गया है, और फिर कुछ गाड़ी में हो गया है, और वहां से 500 मिटर दूर एक लॉंडा होगा, पूरा फुल मेकानिक के गेट अप में, तो आप एक बार तो रुकी जाओगे, कि देख लेते हैं बाई, क्या हो गया है, और जैसी आप रुकोगे, लॉ होता है, वहां सेफटी इशू का, इनफेक्ट एवरीबडी वॉड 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 वान यू कि ये कैमरा बाहर मत देका लो, फोन बाहर मत निका लो, ऐसा लोग सीक्रेट वालेट देके गूमते थे, टी शर्ट के अंदर बानते थे, बाहर वालेट नहीं रखते थे, बट प समझ लो, वहां का कनोट प्लेस, और मैं पहुंचा वहां, तो आट बजे वो जगा एकदम खाली, वहां पे सिफ मैं था और एक पुलिस की गाड़ी थी, तो मैं चुप-चप जाके पुलिस की गाड़ी की पीछे खड़ा हो गया, फिर दस मिरट बाद पुलिस चली गी और म इस बीच मेरी इतनी फटी हुई थी, ऐसे कता ही रैंडम लोंडे आ रहे थे थोड़ थोड़े देर में, एकदम जैसे साथ अमेरिकन ड्रग लॉर्ड मूवीज में वो जो घुंडे के साइड वाले लोंडे नहीं होते हैं, जो फिलर शॉट्स के लिए ही मर जाते हैं, उस इसे रुक रहे हैं मेरे सामने, कुछ-कुछ स्पैनिश में बुल ले हैं, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है, और ऐसे दो-तीन लॉंडन ने तो इसे हाथ भी लगाया है, कि इसे वाले डूड ले हूँ, तो फिर मुझे तो लगा भाई, कुस तो कांड होगा आज, मैं तो वह पक गया, एक रेश्टरेन में घुजिया, बढ़ा ओवराल थोड़ा सा केरफुल रहना पड़ता है, वहाँ पर, स्पेशली रात को सिटीज में, तो काफी इंटरस्टिंग और इंपॉर्टन इंफॉर्मेशन दे रहे हैं आपर आप, और काफी फिल्मी चीजे भी लग रह है कि शायद में ग्यांग्स्टर मूवी में और कुछ सीन चलता है और बंगू के निकल रहे हैं, पोलिया चलता है, तो ऐसे नहीं, फिर भी आपने वापर शेह में निकाले, शेह में ने गुजारे, आपने चिली से आपने शुरुवात करी, फिर आप अजेंटिना भी गए इक्वेडोर भी गए, पेरु भी गए जैसा कि आप मेंशन कर रहे हैं, तो आपके अपने शाप से कोई और जो आपके साथ ऐसी कोई घटना हुई, कुछ अच्छा हुआ, कुछ बुरा हुआ, कुछ नबुस तो हुएवा, काफी कुछ एनेक्डोर्स होंगे आपके बास ब पीचु गया, आमाजोन के जंगल देखे, अटाकामा डेसर्ट में कैम्पिंग की, पैटागोनिया में काफी टाम स्पेंड किया, उशु आया, जिससे एंड अफ द वर्ड कहते हैं, वहां पे गया, सलार देव युनी गया, जो बेसिकली ऐसे वहां के सबसे पॉपुलर आप अपनी आइटरेनी बनाओगे, आपका जो प्लान बनाओगे, तो आप इन जगहां के एराउंड बनाओगे, कि ये सारे स्पोर्ट स्टो कवर करना है, तो मैं भी जब बना रहा था प्लान, तो मैंने एक रफली ऐसे 10-15 चीज़ें जो मुझे देखनी थी, वह बना लि जैसा कि क्लीशे काहवद भी है, तो जो इन जगहां तक पहुचने के लिए अच्छे और खराब अनुभव रहे हैं, उनसे आप बहुत कुछ सीखते हो, इतने लंबे समय के लिए मोटर साइकल पर जाते हो, तो आप बहुत कुछ प्लान नहीं कर सकते हो, और जब आप प्ल क्लिफ जंपिंग की, तो मैं कुछ गलत खूदा और इस ऐसा चोट वोट भी लगी थी, बट अब से काफी मुझे डर लगने लगा, इसा मैं कभी क्लिफ जंपिंग भी नहीं कर पाया, और मुझे पता चला लगी है, तो एक बर मैं पैराग्लाइडिंग करने गया था, बीर जंपिंग में आप उपर होते हो, मगर आप देख सकते हो कि अगर आप गिरोगे तो कहा गिरोगे, तो दिमाग प्रोसेस कर लेता है और आपको डर लगता है, सिमिलरली जब मैं जा रहा था तो मुझे नहीं पता था कि मैं आंक्शेस हूँ या एक्साइटेड हूँ, क्यों कुटे ने काट लिया, एक्सिदेंट हो गया, रेगिस्तान में टायर फट गया, बाइक ऑल्मोस बीच से अलग हो गई, वीजा एक्सपायर होने से कुछ मिनट पहले बाडर क्रॉस किया, वो भी ऐसा बाइक पर धक्का मर गये, पिर एक बाइस डिएफसी ने बैंक अकाउं का है कि आप कुछ भी कर सकते हो, वो एक एक कॉन्फिडेंस आ जाता है, इसा पहले मुझे लगता थे कि यार लोग बाइक पर लद्दाग चले आते हैं, मुझे दिल्ली से बाम में जाना था तो लॉंग डिस्टेंस एक साइकलोजिकल बैरियर था कि भाई इतना दूर कैसे जाएंगे और मैं देखता था लोग टर्की से मंगोलिया जा रहे हैं, साथ अफ्रिका से मुरक्को जा रहे हैं और इसा लोग 3-4 साल का राउंडर ट्रिप बाइक पर ट्रिप कर रहे हैं, तो वो सब अन्बिलीवेबल लगता था कि यह तो वही कैसे हो सकता है, बगर आप परस्पेक्टिव काफी चेंज हुआ है कि हाँ यह सब थोड़ा डूएबल है, पॉसिबल है, और ऐसा काफी सोच के एक्साइट्मेंट भी होता है, थोड़ा ग्यान हो गया, मगर हाँ मोर और लेस आसा ट्रावल आपका परस्पेक्टिव तो चेंज करता है, और काफी आप आपने जैसे अभी अपनी सारे हाइप पॉइंट्रिप करने की तरफ अग्रिसर भी रखा, आपने काफी बताया है कि आपको कुट्य में काड़ लेगा, अगर आप बाइक ट्रिप कर रहे हो तो देन बहुत है कि जानकारी भी होना, और अगर एक्साइड हो जाए बीच में की हां की अभी एबिचिन किये वह डिटेल में कहते रहे, क्या शावाम कि एक एपिसोड में कल भी नहीं कर सकते, उस में हम ढ़िटेल में जानुबाइके अगर इपिसोड में, इस एपिसोड में हमारा साथ अब तक काही है गौरो जी, जाने से फेले आप कुछ कहना चाहें नहीं I think मैं यही कहना चाहूंगा कि एक कोशिश है हमारी podcast की दुनिया में एंटर करने की हम शुरुबात करने हैं अपनी travel कहानियों से और आने वाले episodes में पूरे South America journey के बारे में बात करेंगे और अगर शुर्ताओं को पसंद आता है तो हम और भी travelers को invite करेंगे और उनकी कहानिया आप तक प्रस्तुत करेंगे तो जाते जाते मैं वही तीन शब्त कहना चाहूंगा जो हमारे चैनल का नाम भी है Life is Enjoy Life is Enjoy पिल्कुल ठीक आपने और आपने इसा कि वह लगए बुफे आने वाला है अगले episode के अलग अलग तरह कि यसे डिशिग होती है वरेटी होती है वह फिर में ऐसी अलग अलग तरह कहानिया है तो सब के लिए सब कुछ कुस्ता कुछ होगा तो यह वांडर दा के नाम से इनकर इस्टागरम है उस पर यह लिंक डालेंगे फोस्त होगा वहाँ पर तो जो पिसको सुन रहे हैं वह फीडबैक जरूर दे कि क्या अच्छा लगा क्या हम इंप्रूव कर सकते हैं वह बास मारे लिए भी एक फर्स एटेम एंड लर्निंग नवर स्टॉप्स तो अगले अपिसोड देंगे और कहानिया सुनेंगी गौरो जी की उनीकी जुबानी विकॉस कहानिया किस्ते यही तो रह जाते हैं सब कहीं से समस्कार